नमस्कार दोस्तों, क्लास एट्थ माराष्टा स्टेट बोर्ड, मैथेमेटिक्स, चाप्टर नबर 14, कमपोनेंटिस्ट, प्रैक्टिस एट 14.2, क्वेशन नमबर 10 क्वेशन नमबर 9 तक, क्वेशन इसके पहले के वीडियो में हो चुके हैं, तो आप पहले वो जरूर देखें, और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को रिक्वेस्ट है, कि चैनल को सुब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेर करें, और बेल आइकान प्रेस करें, जिस नमबर 10 क्या है, find the difference between the simple interest and componentist, on rupees 20,000, at 8% per annum in 2 years, अब in 2 years, टेक्स्ट बुक में नहीं दिया गया है, लेकिन, जो answer टेक्स्ट बुक में पीछे दिया गया है, उसके हिसाब से, 2 years यहां पे होना चाहिए, तो अब देखे, find the difference between simple interest और componentist के बीच में का difference हमें find करना है, तो जो भी values हमें दी गई है, 20,000 principle है, 8 rate of interest है, और number of years 2 है, तो principle P की value हमें यहां पे लेनी है, 20,000, rate of interest 8% per annum, और जो number of years है, yen is equal to 2 years, number of years 2 years, अब हमें simple interest पहले find करना है, तो simple interest का जो formula है, P into yen into R divided by 100, तो principle 20,000, into number of years 2, into rate of interest R divided by 100, तो जो यहां पे 2 zeros हैं, और 2 zeros हैं, वो cancel हो जाएंगे, 8 into 2, 16, 16 into 2, 32, और आगे यहां पे 2 zeros, तो 3,200 रूपीज, जो हो simple interest आ जाएगा, अब हमें compound interest find करने के लिए, पहले amount find करना होगा, तो amount, A is equal to, P into 1 plus R upon 100, bracket is to power N, amount का formula, अब उसके हिसाब से, P Q value 20,000, into 1 plus rate of interest, 8% per annum, तो 8 upon 100, bracket is to power N, number of years 2, तो अब यहां पे 20,000 into 8, यहां पे है, 1 plus 8 upon 100, तो cross multiply अगर हम करते हैं, तो 100 plus 8, तो 108 divided by 100, into 108 divided by 100, 2 times क्योंकि यहां पे square है, फिर होगा cancellation, cancellation करके फिर calculation करना है, तो यहां के 2 zeros, 2 zeros cancel, 2 zeros, 2 zeros cancel, फिर 108 into 108, multiplication करना है, और उसे फिर 2 से multiply करना है, तो जो answer आता है, यहां पे multiplication करके, आप multiplication कर सकते हैं, तो 233, 28, तो 23328, multiply करके आप check करें, तो यही answer यहां पे आ जाता है, अब हमें componentist find करना है, तो componentist का formula है, amount minus principle, तो जो amount की value है, वो 23,328, minus principle की जो value है, वो 20,000, तो 23,328 minus 20,000, अगर हम subtraction करते हैं, तो 3,328, subtraction के बाद, आप subtraction करके देखें, यही आएगा, 3,328, तो जो compound interest हुआ, वो हुआ 3,328, और जो simple interest हुआ, वो हुआ 3,200, यह simple interest है, और यह compound interest है, हमें जो पूझा गया है, वो है, find the difference between simple interest and compound interest, simple interest और compound interest का difference हमें find करना है, तो हम compound interest से simple interest को minus करेंगे, तो 3,328 से 3,200 मैनेस करेंगे, तो जो answer आएगा, 8-08, 2-02, 3-21, 3-30, रूपीज वन अंडेट ट्वेंट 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 तो compound interest और difference, सरी, simple interest, इनका जो difference होगा, वो होगा, रूपीज वन अंडेट ट्वेंट ट्वेंट तो हम यहाँ पे लिखेंगे, difference between compound interest and simple interest is equal to रूपीज वन अंडेट ट्वेंट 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 तो कुछ कमेंट्स आ रहे हैं, कि थोड़ा fast हो रहा है, तो आप सभी को request है कि जो वीडियोज हैं, वो आप जरूर एक दो बार देखिए, आपको पूरा समझ में आएगा, दो या तीन बार अगर आप देखें, तो हर वीडियो आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा, मेरा पढ़ाने का मतलब थोड़ा सा फास्ट लिने का इंटेशन ही था, कि कम समय में आपका एक दो तीन बार रिविजन हो जाए, आप देखें, एक ही बात एक गंटा समझने से अच्छा है, एक बार ही समझने से एक गंटे में वो ही बात दो बार समझी जाए, तो दो बार रिपिटेशन भी होगा, और वही बात समझ में दो, मतलब यह गंटा ही लगेगा, तो आपको अच्छे तरह से वो अपने माइंड में पिट हो जाएगा, तो और एक बात मैं बताना चाहता हूँ आप सभी को, कि जो लाइव सेशन है, वो भी मैं शुरू करना चाहता हूँ, अगर आपको कुछ डाउट हो, और लाइव सेशन में वो क्लियर करने हैं, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, जिससे कि हम संडे को, शाब में 7 या 8 बजे के बीच में, लाइव सेशन जो हैं, वो ले स सकें, तो हर संडे को हम लाइव सेशन अरेंज कर सकें, जिससे कि जो कि आप, जो भी आपके डाउट हो, एक्जाम के रिलेटेड या सिलाबस के रिलेटेड, वो हम वहाँ पे कवर कर सकें, या क्लियर कर सकें, तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन् सकें!